असलामुलेकुम आज हम इलामा इकपाल उपन युनिवसिटी विजनिस अकाउंटिंग कोर्स कोड है हमारा 1340 की एक्जैंपल नंबर फॉर्थ एक्जैंपल स्टार्ट करेंगे चैप्टर नंबर वन की ठीक है एक्जैंपल नंबर 3 तक हम अपने सारे टॉपिक कंप्लीट कर आज हमारा टॉपिक है 1.2.4 एंड एक्जैंपल नंबर 4 ठीक है सबसे पहले देखते हैं कि इस टॉपिक में हम आपस एक नहीं चीज आ रहे है बैलेंशीट थीक है जिसमें आज के टॉपिक में हमने बैलेंशीट बनाना सीखना है इंकम एड एक्स्पेंडिटर अकाउंट इस चीज़ाइक है और रिचेप्स एंड पेइमेंट अकाउंट भी हम बनाना सीख चुकरें आज हमने एक बैलेंशीट बनाना सीखना है तो और कैपिटल फांड फाइंड करना सीखना है सबसे पहले पर दकन हमारे बैलेंशीट का इंट्रोड़क्शन गीवन है स्टेटिक that shows the financial position of any organization balance sheet a statement होती है जो किसी भी organization की financial position यानि माली हालत का इसार करती है ठीक है like the commercial organization जिस तरह commercial organizations होती है यानि कैसी organizations जिनका मकस्द मुनाफ़ा कमाना होता है it is prepared by the non-trading concern to ascertain the assets and liabilities of any entity ठीक है बिल्कुल इसी तरह जिसना एसी organization जो होती है जिनका मकस्द मुनाफ़ा कमाना होता है वह वह अपनी balance sheet प्रिपेर करती है इसी तरह non-trading organization यानि कैसी तन्जीम है जिनका मकस्द मुनाफ़ा कमाना नहीं होता वह भी अपने assets and liabilities से result जो होता है result निकालने के लिए balance sheet को prepare करती है इस आलसो prepared in the same manner as followed by the trading organization बिल्कुल इसी तरह जिसना trading organizations में balance sheet बनाए जाती है non-trading organizations में balance sheet इसी तरीके से बनाए जाती है ठीक है लेकिन इसमें सिर्फ एक चीस का difference है the only difference is that capital account is replaced with accumulated fund or capital fund ओने इसमें सिर्फ एक फरक होता है कि उसमें जो capital account होता था उससे हम replace कर देते हैं उसके जगह हम क्या लिखते हैं यां थो accumulated fund कलफ यूज करते हैं यह हम capital बनाते हैं ठीक है इसमें capital capital account यूजनी बल्कर dinero चाब्स में आप इन दोनों में से कोई सावाल भी चूज़ कर सकते हैं ठीक है दा कैपिटल अका दा कैपिटल फांड इस ऑप्टेन बाइड डिटक्टिंग दा लाइबिलिटीज प्रॉम दा एसी ठीक है बाहुज उकात क्या होता है कि हमारे पस कैपिटल अकाउंट गीवन नहीं होता औ कैपिटल अकाउंट और ये उसका कैपिटल अकाउंट फांड करना होता है इह उसका फार्मुलार लिखा हुए कि毒 होता है ऑसे किस प्रॉमप किया जाता है जो लाइबिलिटी ज puisqu आइव हम पानर भी लिगिंग को मानेस कर दें नोंट ऑन्यक्रेडिक को अपना final account बना कि हम अपना final account कुन सा बनाते हैं income and expenditure account बनाकर अपना surplus या deficit find करते हैं ठीक है उसमें हम commercial organizations में capital fund fund capital account बनाया करते थे और capital account की amount निकाला करते थे जबके non trading organizations में हमने balance sheet बनाकर अपना capital fund find किया करने ठीक है capital fund की amount आजाएगी ठीक है अब example number four start कर लेते हैं किसमें क्या लिखा हुए फाल्विंग इन्फॉर्मेशन इस प्रवाइड बाइड बाइड लाहूर नेर्सिंग सोसाइटी फॉर फॉर ये एंडिट ओंट 13 जून 2020 यू और यूर रेक्वाइड तो प्रिपेर दे इंकम जून 2020 ये एक बालेंट देट टीक है आपने क्या कहने है रिक आर्सिंग सोसाइटी का लाहूर निर्सिंग सोसाइटी का फाइनल अकॉंट बनाना इसके तीस जून के भी बनाने है ठीक है हम रेसिपिस पेमेंट बनाना सीख चुके इंकम एक्सपेंडि़एड रकांट बन करना हम सीख सुके हैं ठीक है आज हमने क्या एक नई चीज सीखनी है हमने देखने हैं कि नोन ट्रेंडिंग और गनाइजेशन वो अपने कैपिटल फांड के साथ अपनी बैलंस चीट की सरीके सा बनाती है ठीक है जब एक्जांपल थी में एजस्मेंट का इंट्रॉडक्शन है लेकिन जो एक्जांपल थी थी हमने उसमें सिर्फ एक असर सॉल्फ किया था उसका एक इंपक्ट शो किया था जो इनका में एक स्पेंडिचर अकाउंट पर पढ़ता था क्यूंकि उस कोस्टन में हमें बैलंस चीट बनाने के लिए नहीं का गया था ठीक है आज के हमारे पास लिखा होगा है कि अपने सबसे पहले कि हमकर चाउंट हम सरकी का था कि بنाने लगें नर्सिंग सॉसाइटी चा तो हम बनाने लगे हैं लाहूर नेर्सिंग सुसाइटी का यहां पे उनका नेम मेंचन करें नेम लिखने के बाद सेकेंड लाइन पे हम क्या मेंचन करेते हैं हम वो चीज मेंचन करेते हैं जो हम बनाने लगे हैं और हम इस टाइम इनका मेंडिक स्पेंडिचर अकाउंट बना टिके ठर्ड लाइन में हमने वो डेट मेंचन करनी होते हैं कि जिस टाइम पीरियड का हम इंकम एंडेट अकाउंट बनाने लगें तो आप देखें हमारे पास क्या डेट मेंचन हैं हमने इंकम एंडेट अकाउंट बनाना है 30 जून 2020 अकाउंट बनाना है वैसे जिए कोई फाइनल अकाउंट बना जाते ह्साल के आकिर में अकिर में बना जाते हैं इसी वज़जे से हमने क्या बनाना है हमने बनाना है यह यह जिए हैं कि यह पॉंप आपने सोल्व करदें उसके बाद आपने क्या करना इस एक कॉंट बना लेना इस यह इसाइबिट साइड का एक्ष्मिंडीचर लिख जाते हैं फिर इंकम और फिर आपने इंग सकते जितनी अग्णे ठूरिवर करें आज का मारा एक्ट छ वह भी फर्स फॉप यूनिट नमबर वन पह पहले आपको पता होगा के एक्सिपेंडिचर में क्या चीज़ मेंचन करते हैं और इंकम में हम क्या चीज़ मेंचन करते हैं ठीक है अब देखते हैं कि हम अपने डेटा पर आ जाते हैं जो मर्पस गीवन है अब देखें सबसे उपर हमारे पास क्या लिखा हुआ हमारे पास लिखा हुआ हमारे पास लिखा हुआ है जो लास्ट एर की रिसीव सेंट पेमेट अकांट में जाते हैं जो रिखा हुआ होते हैं यह साल का कैश इन है यानि की यह साल का बांस बीडी को आप बेलेस ब्रोट डाउन भी कहते हैं तो यह ज़ला नदेख को यह बैलेस नदरा और होगा इसी तरह यह जो बैलेस नदाए यहीं जब हम नेक्स्ट यर की बैलेंस इसीट बनाएंगे तो यहीं बैलेंस कश in hand के नाम से वहां पर नाम पर माजूद होगा यहांने कि किसी भी Receipts and Payment Account में जो लास्ट यह बैलेंस बच जाते हैं हैं तो आ हम यहां पे सिर्फ स्फ अपने सिर्फ को मैंने करना है और यहां पर हमें अपने सिर्फ एक्सक्रिप्शन करने है तो आप नहीं नहीं बना रहें था विशुदुन करते बहुत मैंके आपको करते मों मैं पूस्सक्रिप्षण सब्कृप्षाज़ करते हैं अगर आपके पास कभी फिर बीड कीवण है। कि यह तर्द देखने हैं डैटा से । तो आपने उसको पर स्टार मेंचिन करते जाने जिसका जिसके साथ के आपके पास गीवन है ताकि हम उनकी वैलिस को बाहर लिखने की बजाए कॉलम के अंदर ही लिखें ठीक है सबसे पहले हम एजस्टमर्स देखने दा सुसाइटी ओंस फ्री हों लैंड कोस्टिंग सब्सक्राइब के लिए 500 पर जो हमने घल्दी से क्या कर दिये सब्क्रिप्शन अमाउंट के अंदर एड़ कर दिये तो जो यह एजस्टमेंट इसका दो जो डेटा में दो वह मारे पस गीवन है ट्रांजेक्शन उनके साथ लिंक बन रहा है एक तो इसका बन रहा है दोनेशन फॉर बिल्डिंग फंड आपने एक स्वार यहां पर लगा लेना है यह दो स्वार आपने लगा लिए सब्सक्राइब को याद रहेगा कि इनके साथ एड़ेस्टमेंट गीवन है और हमने इनकी वैल्यूस को बाहिर नहीं लिखना बलके कॉलम के अंदर लिखना ह जब किसी ट्रांजेक्शन के साथ किसी हमारे पास कोई एड़ेस्टमेट गीवन होते है तो उसकी वैली हम बाहिर बाहिर कॉलम में लिखते हैं कि अधिर हमारे पासे मेडिस्टमें पर चेश डियूरिंग यह यह यानि के करेंट यह अमाउंटिंग रुपीज शिक्स की एड़ेस्टमेंट है कि इससे रिलेट करें तो आपने एक्स्टार यहां पर मेंचन करेंगें ठीक है अब हम अपना सॉल्फ करने लगें कोस्टन तो सबसे पहले आप देखें हमारे पस क्या लिकावाई बैलन्स इन हैंड आपने इसको स्किप करेंगें क्यों कि यह आप अब देखें इसको साथ हमने क्या लगाया हम एक स्टार लगाई है तो अचुछ में फाइदा हुआ है कि इस वैल्यू ने बाहर नहीं जाना तो यह जो हमारे वार्स ट्रॉम मैं से कॉलम के बाहर यहां पर फाइफंडस सेविट यहां पर नहीं लिक हूंग कि बलके मैंसे फिस फ्रोम नोन एड़ान के तूम तरफ लिख दूंगी और फिस फ्रोम नोन नोन मेंबर्स टिक है प्सक्राइब कुछ फिस आई है इनल्ट के तुरूं कि त यहां पर पर क्विस पेसे पिसे आता है तो वह मरें क्या होती एंकम होती है अपने थोड़ी सी लाइन एक दो ला कि नौन मेंबर्स को इसके तेरा थेरा सो पचास इसके साथ कोई अज्जस्मेंट नी इसकी वैल्यू को हम बाहि लिखेंगे और हमारे पैसा आ रहे हैं फीसिस के तरू तो यह हमारे क्या इंकम थीक है इसके साथ कोई एड़िस्टमेंट डीच को आप बाहिं लिख लीए यहां तक हमने सौल्व कर लिए उसके बाद मैनिस्पल मैनिस्पल ग्राइट हमारे पास ग्रांट आगे ठीक है है घर्ट है तो यह पूंद हो सकती है तो किसी है आइक on के इंकम होती है को वह ईसके सत्व कोई अंदर नहीं है उसकी बांपर करफ शक्राइख मैंट 35 तो यह वैल्यू है हमारे पास 5000 रूपीज तरह मारे पास और डूनेशन फार बिल्निग फंड हमारे पस टूनेशन आईिए ट्यूनेशनन के लिए लापस डूनेशन हे तक है अगर मैंने आपको लास्टे चैप्रे कामें इंटूर्क्षन पढ़ ले थे तो मारे पस डूनेश रिजैर प्रभाइब जरती और सुनार आफी तेटर तो सब्सक्रेज। करता ऐत depends on past 2 का सब्सक्रेश के हैं क्या सब्सक्रा पार शाहलीड जञताक नौन ट्रेडिंग कंसर्म्स प्रॉममर्स और जर्णल पपलिक के डुनेशन क्या होती है। एक ऐसी रखाम होती है जो जर्णल पपलिक से या मेंबर से वसूल कर नौन ट्रेडिंग और्गनाइजेशन यानि कैसी तनजीमें जिनके मुनाफ़ा कमाना नहीं होता। वो जर्णल पब्लिक से और मेंबर से ये रकम वसूल करते है दामाउंट मेंबे और टू टाइप से लेकिन इसके इस डूनेशन की दो टाइप से एक जर्णल डूनेशन होती है और एक क्या तो स्पेशल डूनेशन होती है जर्णल डूनेशन क्या होती है जो हमें फ्री में द में डूनेशन फिक्स करके दी जाएं तो वो हमारी क्या होती है वो हमारी स्पेशल डूनेशन बन जाती है और हम उसे क्या करते हैं जब जो जो जनर डूनेशन होते हैं तो उस तरह कि डूनेशन को हम कहते हैं करें कि हैं गीवन हैं तो यह हमारे पस किस टाइब के डूनेशन गीवन है यह हमारे पास डूनेशन गीवन है बिल्डिंग फंड के लिए ठीक है यानि कि यह क्या स्पेशल डूनेशन और जो स्पेशल डूनेशन होती है वह हमारी क्या होती है लाइबिलीटी तो आपने इस चीज़ को भी सब्सक्राइबिलीटी तो आपने इसे छोड़ देना है ठीक है जब आप इनकाम एक्स पंडीचर अकाउंट बना रहे होते हैं फिर लिखा हुए हमारे पास इंट्रस्ट इंट्रस्ट जहां पी लिखा होगा सिंपल इंट्रस्ट तो वह क्या होती है हमारे इंकम होती है और ज मेंशन कर देना वो देखने इंट्रस्ट के साथ रेस्ट का इच्टमेंट ईट्रस्ट के दी लिए पर आसरे धायर क्रe полностью संट्स ब्सक्राइब है नि सॉलफ कर ली आप देख goosebumps पर्सक्राइब यहां पेमार साइड पेमारे पर कैसी सेखalous औे इसने यहां आपक्ति हमें मुझ चाह रहा है किसी भी शिकस को अदा करते हैं हम इसका गांट को एकस्मेंस होता है थी, भी काफ़ एडियो को ये ख़सी वैलियू को डायरेक्ट भाहि लिकांगे उसके बाद हमारे पर में लिखा हुआ है जिंगा वह बोल्व, उन्यज्ट्री तो जब हम पैसे देते हैं तो यह हमारा एक्सपेंस होता है तो इसके साथ कोई अधिस्मेंट गीवन नहीं है तो हम इसकी वैली को भी डायरेक्ट बाहि लिग देंगे पिर हमारे पास लिखा हुए रेंट रेट एंट एक्स पेमर साइड पेरेंट से भी शोर है कि यह रेंट रेट और टेक्स बगर हमने अदा कि हैं यहां पर पर आप रहा हमारा क्रच्छा होते हैं। अगर हम कोई एसेट खरीद रहे हैं तो वह हमारा बैलेंशिट में जाता है ठीक है यह मने कार खरीदने पर हमारा खर्चा तो हुए दस हजार का लेकिन यह हमारा एक्सपेंस नहीं है यह हमारा एसीड है तो आपने इंकम एड एक्समेंडिचर अकाउंट में कोस्ट आफ कार कुंकर इसेट आप यह हमारा एक्समेंस नहीं बलके हमारा एसेट में हमारे पास पर हमारे पास दोजीजे करके घीवन होत कि मेरी इंकम कोन सी है और ऑने परो यह जो होती है डोाएबिलेटी कोन सी कम करते हैं अपने I can't currently अपर कार इसके साद ने पंधार कि आधि वाय अब नेक्स जार मारे पास तडॉक्स एंड इंसिडेंटल इक्सिक्पेंस jeопs क्या हो गया या यानिके द्रचिण वगारा पर दौइयों बगारा पर हमारा करचा यही तीन हजार थीन सो पचाशां रुपए तो आपने क्या करें यहां पर मेंचन कर देना और इसके साहद हमें स्टार लगाया हुए शो कर रहे है कि इसके साथ एजस्मेंट गीवन है तो इसकी वैल्यू का मैंने बाई लिखने की बजाए कि अंदर लिखने है इसकी वैल्यू के यहां तक हम ने सारी वैल्यू को अपनी लिख ली हैं ठीक है अब हमारे पस लास्ट लें के बैलन्स मारे कितने हैं 6225 लास्ट train का बैलंस है भी कैते हैं और यह निहीं नहीं धिकारा आटका यह के तो उसे भी पुत्पर देंगे ठीक है आप देखें दा सुसाइटी ओंस फ्री होंड लैंड कोस्टिंग रुपीज फॉर्ट हाउसें और वीच इस प्रोपोस्ट टू बेल दानर्स होस्टल ठीक हमारे पास फ्री होले लैंड माजूद है लेकिन क्या यह मारा इसीड है यह ब प्राड़ाईन प्राण्प्यस फंट वह देखिसा स्टप्रिफियर होस्टिंग रिखेंड आप चर्णियुकर। एड़ कर दिया तो यह दिए क्या कर रहे है अगर हम घलती से किसी किसी रखम को कहीं पे पूट कर देंगे तो वह से माइनस कर देंगे और जहां पर पूट करने होगी वहां पे कर देंगे अब इस जो एड़ जेस्टमेंट है इसका दो चीजों से तालुग बन रहा है किस से एक तो building fund से बन रहा है और एक subscription से बन रहा है अब value के हमारे पास 500 रुपे तो 500 रुपे की रखम हमने building fund के लिए वसूल की थी जो हमने subscription में add कर दिया है और हम अब हमने क्या करना अपनी इस घल्दी को इस error को दुरूस करना है तो हम क्या करेंगे subscription account में जो हमने घल्दी से 500 र एकक मरणा खाड़े तो मोगने गल्ती से 500 रुपिता और मूड़ा एक्स्ट्र रॉफEd हमसे माइन fenayend मारि अभाड़ नेदिद आप है के च L2 लूई यहां पर कोई बलू सब्न है और यहां दIES कर देंगे आप यहां फाद़ जैम शनी सब्दलिंड री आरें ख़ल्सें अ से किसे फाइनल हैंगों क्या कर देंगे कॉलम के बाएं लिख देंगे एक हमने सौल कर लिया तो हमने आइन THIS करेंगे और किरने थे हमें एड करने थे अपने बिल्णिंग फञेंडे में तो फिल् countryside हमारा किया हमारा एसेट था छोड़ दे तो वो हमारे क्या जाएगा बैलेंशिट में तो इसका बिलिंग फंड का अकाउंट हमारे इंकम एक्सपंडिचर अकाउंट में कहीं पर भी नहीं है तो हम एक दफाइस का एक जो है ना इफेक्ट वो इसको छोड़ देंगे ठीक है वो बैलेंशिट में जाकर सॉल्व होगा अभी हम सिर्फ बना रहे हैं एक्सपंडिचर इनकम एक्सपंडिचर अकाउंट अब लास्ट हमारे पास क्या गिवन एबिल फार मैडिसन परचेस डियूरिंग दाइयर अमाउंटिंग सिक्सपोर्टी वाज आउटस्टेंडिंग ठीक है आप देखिए हमारे पास क्या लिखा आप बिल यानिके यह हमारे एक्सपंस है और यह क्या आउटस्टेंडिंग क्रांटियर का आउटस्टेंडिंग मैंने यह आपको एक टेबल लिख वाया हुए ठीक है आप देखिए क्रण्टियर का आउट्स्रेंडिंग का ट्रीट्मेंट क्या होगा यानि कि इस वैल्यू को हमने इस से रिलेट अकाउंट में एड कर देने हैं या वो हेडिंग दे सकते हैं आप फर्क पड़ता है है और लेस्ट करने से आउट्सेंडिंग और प्री लिखने से आगए या आपकी निरेशन आपको भी लिखने या आपका अपना कंसर्ड नहीं ठीक है या आपके अपनी चोई होती है आप क्या लिखें तो वैल्यू क्या यहां पर कर देंगे श्यूश चालीस को एड़ यहां पर हमने क्या कर लिए अपने इंकम और कोई इजस्मेंट बाकी नहीं है हमने इंकम एन एक्सपेंडिचर अकाउंट कंप्लीट कर लिया अब हम क्या करेंगे हम हैं वैल्यूस का टोटल ले लेंगे आपने क्या करना है कॉलम कर्येट करना यहां पर आपने लिख देने तोटल यहां पर भी अपने क्या लिख देने डिने चैनल तोटल के अंदर आपको पता है दोनों मो क्ली वैलियूस होते हैं मो क्ली वैलियूस होने के बावजू साइड़ों का टोटल हम एक की लिखते हैं तो हम कौन है जो हम डोनों साइड़ों तो हम यहां पर मेंचन कर देंगे हैं हमारा यह पूरा कॉलम के इस सौल्व हो गया उसके बाद यहां पर आ जाते हैं यहां पर हम इने एक जश्वर की थी यानि कि हमारे ड्रक्स एंड इंसीडेंटल एक्समेंसिस ते 3 350 रूपेज और 640 चाहिस का बिल आउस्टेंडिंग चल रहा था तो 3350 रूपे में 640 रूपे की अमांट को जब हमने एड कर दिया तो बन जाएगा 3,000 3,990 रुपीज ठीक है आपने इस वैली को यहाँ पर लिख दिया अब आपने सारी वैल्यूस को सौल्व कर लिए अब आपने क्या करने हैं आपने अपनी राइट साइड को कल्कुलेट कर लेने हैं और अपनी लेफ साइड को कल्कुलेट कर लेने हैं देखने से पता चाल रहा है। तोटल बढ़ा हो, उस साइट के टोटल कम हो, उस में से माइनस करते जाते हैं, यानि के 14,370 में से आपने 5,075 को माइनस करने हैं, फिर आपने 5,000 को माइनस करने हैं, फिर आपने 5,000 को माइनस करने हैं, फिर आपने 900 को माइनस करने हैं, जब आप इन 4 वैलिस को माइनस कर ले हैं हम यह फांड आउट करने के लिए बनातने हैं कि साल में हमें सर्पलसedes हुआ इस वहा तो यह हमारा डैफिसीट हुआ है तो आप यहां पर लिख सकते हैं डैफिसीट की हैडिंग देंगे और लिखेंगे deficit अगर ये balance हमार career income side का balance ज्यादा आता और expenditure side हम यहां पर surplus की heading दे के अपना balance लिखते है इस side पर balance काम हाई तो हम deficit का प्लिखते है और इस side पर balance काम हाई तो हम surplus का लिखते है ठीक है defisit का world आपको क्या show कर रहे है defisit का world ये show कर कि हम ने जो साल में जो इनका खर्चे की है वह जादा की है जब कि जो हमें उसे आपनी आपको यह बनाना आगया होगा ठीक है अब हम आजाते हैं अपनी मैलेंश यूट को स्टाड करने से पहले अपने क्या करने हैं गार बाले ए तो मनता है ged admin music के crystal रैक्षाय को पूरा ड好吃 बनाने जा छिए मैं तो वी आपके गीवन है कि हम यह किस का बना रहा हैं यह बिलिकुल यह जो तीनों नर्सिंग सॉसाईटी की है को ऊइ Wha छी आँजीट का ना मेंचन कर दें प्रहाज संपे यू चारों के बनाने जा रहे हम बनाने क्या जा रहे के फिर प्राइट कौना रिखेंगे और हम किस टाइम पीरिट की बनाने जा रहे हैं रिक्वार्मेंट में हमारे पस डेट गीवन होगी फॉर दा इयर एंडिट यहां पर जो भी आपके पास वैलियो ना और डेट लिखे आपने वह लिख देने थीक हैं मेरी बुक उसाइट पर पढ़िया वह पेज पड़ गया तो मेरे पास पेज एक्स्ट्रा पढ़ा हुआ है तो जो आपके पास डेट होगी ना आपने यहां पर मेंचन कर देने थीक ह अब हमने यहां पर क्या करने अपने एसिर्स मेंचन करने अपने यहां पर क्या करनी है लाइबिलेटीज मेंचन करनी और कोई चीज हमने मेंचन नहीं करनी तो सबसे पहले देखें हमारे पास लिखा हुआ हुआ है बैलेंस इन हैंड जो हमने इंकम एक्समेंडिचर अकाउ आपने पार्गार्द भी दो से तीन दफ़ा पढ़ चुके हैं में एड़ेस्टमेंट भी पढ़ चुके हैं हमें वर्ड कहीं पर भी नहीं ने लिखा सब्सक्राइब करने लगें से सληशहन आपने बीगिनिंगें मैं से पूरे माक्ना जारा हो हो फांड के अब घागा तो सब्सक्राइब आपनें घ्रइस होेड़े ab哥 कि ऐसَ से मिलें पक्या पर हम पस्काना अदने मैं स्लिटेस के स earlier जालएगा हमारे पसा जाए गाना आसे लेंड, बेंड, कैश, cash ad bank, cash and hands इन वह भी कता है to balance in hand जो जो यह पहला बैलंस होते है हमारे होते है beginning acid तो यह मारा beginning acid क्या एक हो गया है हम यहाँ पर mention कर देंगे balance yeah okay, my balance ко b paradise now है हमारे पास कितना ये बालंस हें हमारे पास थोड़ी से रिपरिजैंटेशन अच्छी कर लेता हैं ठीक है इसको चोड़ें आप हम लिखेंगे कैपिटल फंड थीक है मैंने इसको इसले वो कट कर दें कि इसकी रिप्रिजैंटेशन इच्छी बन रही माइनस निगनिंग लाइबिलिटी लाइबिलिटी यानि के जो बिगनिंग लाइबिलिटी जानि के जो शुरू की जिम्मेदार हैं उनको माइनस कर दें तो हमारे पस क्या आ जाएगा सबसे पहले हम करेंगे बिगनिंग इसर्स हम क्या करने लगे हैं फाइंट करने लगे हैं एक हमार पास बिगनिंग एसर्ट का है फॉर्स बैलनेस इन हैंड हम यहां पर लिखेंगे बैलनस लिखने के बाद इसके अमाउंट हमार पस क्या गिए वन है टैन थाउसन जिरो फिटी ठीक है दस थाजार पच्चास ठीक है हमने यह मांट यहां पर लिख दी रुपीज के साथ उसके बाद यह उसके बाद सब्क्रिप्शन डून यह हमारे क्यात इनकम थी यह वैल्यू भ इंग्ट यह साल के दोरान की लाइविलिटि एठीक है आप यह लाइविलिटी ना समझ लीजिए गाइसाइन गातर ना यह हमारे का uh बीगनिंग एसरी दो मीड में आरिए ना डूनेशन फॉर बिल्विनिंग फॉन्ड है भरon को आम पर कशोस। कि हमने उनेशन फॉर बिल्विनिंग फड़न काल्या कर देने हैं यह पर मेंशन कर देनी है ओ तो तो जो तो एक अन्दर लिखें कि यहां पर एक स्टार लगाया हुआ था यानि किसके साइजस्टमेंट ही इसी ज़गान दिना समझ आती लिए कर ली जो इड़क़ इस इस क्लम के अंदर होता है इनका सिर्फ एक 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 असर होता है ďक इसका हृस्ट करना है ठीक है तो सब्सक्रिक है निचे नियुक्प सब्सक्राइब लिए अपने समय गोवान वीन कोस्ट अबना हमारे वह सारा भीवान ₱ चाहिए ना बाखना थरो ह्भी ना पूर ना भी चाहँ यहां पर बैलेंस कना लखते हैं जो करने हैं Ce तो आप उपर नीचे गेशे आसड़सी और का नत zoals और चाहे तो मैंने यहां पे लिखे हैं को स्टोफ कार थोड़ा सी उपर से दो लाइन चोड़ इसके साथ मेरी कोई एजस्ट्मेंट नहीं थी तो मैंने इसकी वैल्यू को डायरेक्ट बाहिर लिख दिये तो मैंने वैल्यू सॉल्व कर दिया लेकिन इसके साथ ही एक एजस्ट्मेंट ठीक है ड्रॉक्स एंडर वाली वैल्यू का एक ही एफेक्ट होता है जो हम शोग कर चुके हैं तो आपने इसको भी छोड़ देना है फिर हमारे पास एक रह गया था बैलनस यह बैलनस हमारी बैलन स्काव स्वी के द figur कर दो करतों का दो सकते हैं यह जो मुझा है के सब्सक्राव क्या हूट कर दो तो आप इसे से प्राड्रा देक सकते हैं और ₹ जब्ल duplic के नाम से या कंपार थाय तायां के लिइभार्व सकते हैं कहते हैं Eh सब को सॉल्व करें अब उपर कोई भी ऐसी ट्रांजेक्शन नहीं बची जो हमने सॉल्व लेंग की अब हम आ जाते हैं अपनी इस पर यह जो हमारे पास एड़ेस्टमेंट गीवन थी इनका सुलुशन पर आ जाते हैं अब यहां पर लिखा हुआ हुआ है दा सिक्यूरिटी इस लारे को कोस्टिंग रुपीज चाली सार वान एक फ़ेजी दार पर born to be इंट नेट गिजह तो यहां कैपनेंटन के दिया जाते हैं यहमारे साल जारी रहती है एक इंपेक्ट वे गीमें में क्याम की निए मैनने पाsystem के फाई ौहां के स्टाइज उस वार विखी करीँ तो हमारा ने जले गन तक हमारा केश एंड का ऊचे शूआ चल की ऐगी है कि एक से वड़साइड ट्रॉड लैंड की वैलिए के है चालिस हजार पर तिक है अपने यहां पर लिख दी अब मैं जैसे कि हमें पता है कि हर चीज के दो असर होते हैं एक तो असर हमने क्या कर दिया शोग कर दिया है दूसरे इसका कहां प्रशाद पर रेंगने हैं कि ये लेंड है लेंड क्या होता है छो कि इसलिए cui में अच्छत का पर रा जूरा ऑज्छाना है और याए। यह पी लैंट City हम लोटलन देओ फीन होरेधने Does फान इसलिए उखने का थार occupies में झाल रुपिए कि अब ये अड़ार रुपिज्ट में किम्प्लेटली सॉल्व हो गया क्योंकि इसके दुनावट पूरे हो गया बैलंशिट हीट में भी और इंकम एकस पानीचर अकाउंट में भी ये अड़्जेस्ट में डब हो गया है कि आप धिक तरह किया थे क्योंक टो मैं क designs for टो में से फाव तको रहाभा हों है तो हम भू रूयर्स चीज यह वं संस्क्राइट चीजो में ज्यत्तव पर बेनिऌ हैं तो यह आप सकते तो आप शीजों कने यो चाहिए जहां भी काशेंडिंग में फॉर आप सकते तो तो तोनेशन फॉर बिल्निग फड़न्ड में और एक इफेक्ट तो अमने शो कर लिया था अब माइनिस करके घाँ पर नहीं हो मैंने क्याने सब्सक्रिप्रण्ड नहीं है तिए अपनी चुछ होती है यहां पर किसी किस तना लिखने है यह फर्ट परते हैं अब इसके दोनों सर पूरे हो गया एक अकाउंट समने माइनस कर दिया और एक में जाकर एड का दिया तो यह जो एडिस्टमेंट है यह भी हमने कंप्लीटली स्वॉल्फ कर लिए है अब हमारे पास एक आखरी रहा गी अभी लोग मेडिसन यह हमने क्या किया था च्छे सो चालिस रुपे जाके मेडिसन अकाउंट में हमने क्या कर दिये थे ठीक है क्योंकि यह आउट्स्रेंडिंग ते और क्राइंटियर के थे वहां पे प्लस कर लिए थे अब इसका एक ए आउट्स्रेंडिंग में और करने और यह क्या वह स्ट्रेंडिंग करने होगा यह हमारी लाइबिलिटीm है om आप इसे किसी भी नाम से लिख सकते हैं तो मैं यहां पर लिखने हैं आउट्स्टेंडिंग आउट्स्टेंडिंग मैडिसन भी कितने की अमाउंट थी 640 रुपे मैंने इसको बाही लिख देखें मैंने सार डेटे में जितनी वैले उसी हमने सौल्फ कर लिए हैं अभी तक हमारे पर सब चीज़े फाइंड आउट हो गया हैं लेकिन हमारे पास कैपिटल फंड नहीं है जब तक हमारे पास कैपिटल फंड नहीं होता हमारी बैलेंशीट कंप्लीट हो ही नहीं सकती कैपिटल फंड की हेडिंग देनी है कैपिटल फंड हमारे पास गीवन हो डायरेक्ट लिख देते हैं नहीं गीवन तो अब हमने क्या करने हैं अब हमने क्या करने हैं हमारे पास क सब्सक्राइब करेंगे तो बन जाएगा उनकी वैल्यूस को एड कर देंगे तो बनता है यह 50,050 रुपीज तो यही आपकी वैल्यू को आप कहेंगे कैपिटल फंड अगर आपके पास कोई बीगनिंग लाइबिलिटी गीवन होती तो आप उसको माइनस कर देते हैं चूंकि लाइबिलिटी गीवन नहीं है तो आपने माइनस के बेना इसी वैल्यू को आपने डायरेक्ट लिख देने capital केपिटल फंड में आपने इस वैल्य को लिख देने फिफ्टी थाउजंड इस कपिटल फंड की वैल्य को भी आपने अंदर लिखने ना के बाहि लिखने 50,000 क्यूं अंदर लिखने इस वज़ह से लिखना है कि अगर डेव हमारे पास सर्प्लस हुआ होता है तो उस सर्प्लस की वैल्य को केपिटल फंड में हम एड कर लीए और तो इस वैल्य को हमने केपिटल फंड से जाके माइनस कर लिए डिफिसित के वैल्य के टो थाजन सेवान हम्राइड कि आप यह इस वैल्य को इस में से 50,000 पचास में से माइनिस करने हैं दोजार साथ सो पच्पार पच्पार रुपर तो आपके पास आजाएगा फौर्टी से जो अंसर रहा है वह फाइनल अंसर हो कर आपने उसे क्या करने है यहाँ पर लेक्सायटे साइड के तोतल जा कि अधिल लेक्षी पर दोनों साक投ूल लेंगे साइड का टोत्ल अम्हें कि अदोकि उसके टोतल यह बार जबेंगे जब उनτο हमें च्छीट होती यहिए complaint सब्सक्राइब करेंगे तो आप जब इस सब्सक्राइब करेंगे तो आपके पासार आएगा तो आपके पासार आएगा तो यहां पर आपका यह कुस्टन कंप्लीट हो जाता है ठीक है आज हमने क्या किया अपनी एक्जैंपल नंबर फॉर भी कंप्लीट किया और इंट्रोड़क्शन टू बैलेंश इट भी हमने किया और कैपिटल फांड फांड करना भी आज की है इससे प्रीवियस मैंने इससे पहले मैं साथ लेक्श्य डिलीवर कर चुकी हूं जिसमें मैंने आपको एक एक इस वर्ल्ट वर्ल इस चैप्टर से लिलेटिड जो भी बेसिक कॉंसेप्ट थे मैंने आपको क्लेयर करवा दिए ठीक हमारे एक आफरी टॉपिक रहागे इस पर इस नमबर पर मुझे से कॉंटेक्ट कर सकते हैं जो इलाम एक वाल उपर यूनिवस्टी से ब्रॉंग करते हैं इसके लावा कोई बच्चे नहीं और वह बच्चे जो इंटर्मीडियेट लेवल के लाइक वह फे पार्ट वान एंडू किये या फिर वह आइकों पार्ट पर मॉट कर ईकारियो कि ये वरी जो बच्चे होते हैं निगे अकाउंटिंग अजिक अर बच्षप का सब्चेक्ट प्यार मुट कर देए अड़े टीक उनके बच्चे ज्यादा कॉंट ने ञिए उनको चाइब करने हैं तो आपने आंपको बीदियो अच्छी लग और एक्जामपल कवर करने एक्जामपल नमबर फाइब अलाहाफिस पिर इंशाला नेक्स वीडियो में मिलेंगे